ट्राई दीज को करते हैं। ये देखिए ट्राई दीज में फर्स्ट नंबर मान लीजिए हमें ये वाला दिया हुआ है थ्री एक दो तीन चार पाँच जीरो। तो पहले कॉमा लगाओ, कैसे लगाओगे? अब देखिए पीछे से थ्री डिजिट छोड़ के कॉमा और पीछे से फिर टू डिजिट छोड़ के कॉमा। अब अगर आप देखोगे ध्यान से तो ये आ जाएगा वंस वाले ग्रुप में, फिर नेक्स्ट टू डिजिट आएंगी आपकी थाउजेंड वाले ग्रुप में, और ये थ्री आ जाएगा आपका लाख वाले ग्रुप में। ठीक, अब अगर आप इसमें प्लेस वैल्यूज लिखोगे तो जीरो है वंस प्लेस पे, ये वाला जीरो है टेंस प्लेस पे, ये वाला जीरो है हंड्रेड प्लेस पे, ये वाला जीरो आपका टी एच का मतलब थाउजेंड प्लेस पे, ये वाला जीरो आपका टी टी एच यानी कि टेन थाउजेंड प्लेस पे, और ये वाला थ्री आपका एल का मतलब लाख प्लेस पे, और आगे लाख के आगे टेन लाख आता है, लेकिन टेन लाख पे आपका कुछ भी नहीं है, तो बस आपका इतना ही है। अब आप इसको क्या पढ़ोगे बताओ? ये थ्री कहाँ आ रहा है? लाख वाले ग्रुप में, इसलिए थ्री लाख, बस खत्म। एस नहीं लगेगा इसमें, एस मत लगा देना, पहले भी बताया है, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके now three lakh, बस। अब तो लाख वाले ग्रुप में थ्री आ रहा है, बस थ्री लाख। अब जीरो जीरो को कुछ पढ़ेंगे नहीं, थाउजेंड वाले ग्रुप में जीरो जीरो कुछ नहीं पढ़ेंगे, और वंस वाले ग्रुप में जीरो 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 कुछ नहीं पढ़ेंगे, तो बस थ्री लाख हो गया। और अगर आप Expansion करोगे इसका तो Expansion कैसे होगा चेक कर लीजिए। लास्ट क्लास जिन्होंने करी होगी प्लीज लास्ट क्लास करते हुए तब आइए, ओके। कुछ नहीं करना है। अब थ्री कौन सी प्लेस पे, थ्री कौन सी प्लेस पे, ला, लाख वाली प्लेस पे चेक कर लो। ये ones, tens, hundreds, thousand, T T H, ten thousand और एल लाख, तो थ्री होगा मल्टीप्लाई किससे, लाख से। लाख कितना होता है, वन के बाद फाइव जीरोस। और अब हम कुछ नहीं करेंगे, ये वाले जीरो का Expansion, ये वाले जीरो का Expansion, इसका इसका नहीं करेंगे, जीरो का Expansion नहीं करते हैं, ये मैंने आपको सिखाया है, ठीक। तो अगर आप देखोगे तो इसको आप Expansion के फॉर्म में इस तरीके से लिख सकते हो, थ्री इंटू वन लाख, और वन लाख में आपको कॉमा लगाना आता है, कैसे, पीछे से थ्री डिजिट छोड़ के और फिर टू डिजिट छोड़ के, तो ये रहा आपका Expansion. तो आप देख सकते हैं कि नेम हो गया थ्री लाख, Expansion हो गया three into one comma zero zero comma triple zero. तो पार्ट वन आपका हो गया। अब मैं आपको पार्ट टू करके दिखाता हूं, कर लीजिए स्टूडेंट्स। और देखिए आपको डायरेक्ट पढ़ना आना चाहिए, ठीक है। पीछे से थ्री डिजिट छोड़ के कॉमा लगाइए, थ्री डिजिट छोड़ के कॉमा लगाइए, जब भी सिक्स डिजिट का नंबर हो, बस इसको देख लो तो ये थ्री लाख, फिर इसको पढ़ लो, फाइव डिजिट जैसे पढ़ते तभी करके दिखा रहा हूँ, रुक जाओ, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमें दिए हुए, तो वहां से क्लियर हो जाएगा। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल क्या आपके पास नंबर दिया था three five zero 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 zero, तो अगर आपको कॉमा लगाने के लिए मैं बोल देता so three five zero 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 zero, पीछे से थ्री, पीछे से वन टू थ्री डिजिट छोड़ के फिर वन टू डिजिट छोड़ के कॉमा, ठीक। तो अगर आप देखोगे ग्रुप्स की अगर आप बात करोगे तो ये तीनों आएँगे आपके वंस वाले ग्रुप में और ये दोनों आएँगे आपके थाउजेंड वाले ग्रुप में और ये आएगा आपका लाख वाले ग्रुप में, ठीक है। वंस ग्रुप में थ्री डिजिट, वंस प्लेस वाली, ये टेंस प्लेस वाली और ये हंड्रेड प्लेस वाली। फिर ये हो गई आपकी टी एच मतलब थाउजेंड प्लेस वाली, ये हो गई T T H, T T H मतलब टेन थाउजेंड प्लेस वाली, और ये हो गई आपकी एल का मतलब लाख वाली। लाख के बाद टेन लाख आता है और टेन लाख प्लेस पे कोई भी डिजिट नहीं है। तो अब इसका नेमिंग कैसे करेंगे, सबसे पहले स्टार्टिंग वाले डिजिट को ले लीजिए, थ्री और लाख, सो हो गया थ्री लाख, क्योंकि थ्री कहाँ आ रहा है, लाख वाले ग्रुप में, थ्री लाख। और नेमिंग करना मैंने आपको कई बार सिखाया है, ओके करेक्ट। Now students चलिए तो देखते हैं, ये देखिए ये क्या हो गया आपका थ्री लाख, ओके। तो अब ये थ्री लाख, अब ये देखिए बचे कितने भाई, थ्री लाख हो गया तो बचे कितने, फाइव डिजिट, और इसको पढ़ना आता है आपको, ये हो गया फिफ्टी बाई फाइव जीरो फिफ्टी थाउजेंड, बस खत्म। तो क्या हो गया फिफ्टी, ये फाइव जीरो फिफ्टी कौन से ग्रुप में आ रहा है, थाउजेंड में, इसलिए फिफ्टी थाउजेंड, ओके फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। रिकॉर्डिंग में देख रहा हूँ चल रही कि नहीं, है ना। <laughs> नाउ जीरो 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 को अब आप कुछ नहीं लिखोगे ये वाले ग्रुप में, तो क्या हो गया बताइए, यहां से हो गया थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, बस खत्म। सो थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड, अगर आप एक्सपेंशन करोगे तो कैसे करोगे, नाउ जीरो का नहीं करेंगे, आपको पता है, ये वाले जीरो का भी नहीं करेंगे, ये वाले जीरो का भी नहीं करेंगे, ये वाले जीरो का भी नहीं करेंगे। तो फाइव का एक्सपेंशन क्या होगा, फाइव इंटू, और फाइव कौन से प्लेस पे आ रहा है, टेन थाउजेंड, तो फाइव इंटू टेन थाउजेंड कर देंगे। और थ्री इंटू थ्री कौन से प्लेस पे आ रहा है, थ्री आ रहा है लाख, लाख वाले प्लेस पे, so three into one lakh, one lakh में फाइव जीरोस, ठीक है, इस तरीके से, करेक्ट। तो इसका जो एक्सपेंशन होगा आपका three five zero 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 zero, तो पीछे से थ्री डिजिट छोड़ के एक कॉमा यहाँ और एक कॉमा यहाँ, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर देखिए थ्री इंटू वन लाख और वन लाख में कॉमा कैसे लगाएंगे, पीछे से वन टू थ्री डिजिट छोड़ के एक कॉमा यहाँ और फिर टू डिजिट छोड़ के एक कॉमा यहाँ, यानी कि three into one comma zero zero comma zero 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 plus, भाई वन लाख को ऐसे लिखते हैं, three into one lakh plus five into ten thousand, तो टेन थाउजेंड में पीछे से वन टू थ्री डिजिट छोड़ के कॉमा, तो five into ten thousand, so five into ten thousand, ठीक इस तरीके से। अब आप देख सकते हो टेन थाउजेंड में भी कॉमा लगाना आपको सिखाया है लास्ट क्लासेस में। तो एक्सपेंशन ये रहा, सॉरी ये देखिए Expansion ये रहा, ठीक, देख सकते हो आप, three lakh fifty thousand, three lakh fifty thousand, ये इस तरीके से three lakh fifty thousand, ठीक, Expansion. नाउ इसके बाद ये वाला क्वेश्चन करते हैं, इसको आप लोग कॉपी कर लीजिए पहले। नाउ अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम किस तरीके से हैंडल करेंगे। सो, नंबर आपको क्या दिया है, three five three five double zero. तो अगर आप इसमें कॉमा लगाना चाहेंगे three five three five double zero, तो कॉमा कैसे लगाएंगे, इंडियन सिस्टम में कर रहे हैं, पीछे से two, one two three digit छोड़ के और फिर वन टू डिजिट छोड़ के कॉमा। अब आप देख सकते हो ये तीनों आएंगे आपके वंस वाले ग्रुप में और ये दोनों आएंगे आपके थाउजेंड वाले ग्रुप में और ये आएगा आपका लाख वाले ग्रुप में, लैक्स वाले में, ठीक। तो ये वंस प्लेस, टेंस प्लेस और ये हो गया हंड्रेड प्लेस, थ्री आ गया आपका टी एच मतलब थाउजेंड प्लेस, टी एच का मतलब थाउजेंड प्लेस और फाइव आ गया आपका टी टी एच मतलब ten thousand, T T H ten thousand और थ्री आ गया आपका लाख वाले प्लेस पे। नाउ अब आप देख सकते हो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए इसको किस तरीके से आप लिखोगे, इसका नेम <clears throat> three कहाँ आ रहा है, लाख वाले ग्रुप में, सो थ्री लाख, ये देखिए थ्री लाख, सो थ्री लाख, बस अब बचे फाइव डिजिट और ये आपको लिखना सिखाया है। Five three fifty three thousand वाले ग्रुप में, तो fifty three thousand, fifty three thousand हो जाएगा, ठीक। उसके बाद वंस वाले ग्रुप में ये आ रहे हैं आपके और इसको क्या पढ़ते हैं, फाइव हंड्रेड, सो हो जाएगा फाइव हंड्रेड। अब Expansion अगर आप करोगे so three five three five double zero का Expansion ध्यान दें, थ्री कहाँ आ रहा है, लाख वाले प्लेस पे, so three into one lakh, one lakh में one two three four five zero और कॉमा लगाएंगे तो पीछे से थ्री डिजिट और फिर टू डिजिट प्लस अब फाइव, फाइव कहाँ आ रहा है, फाइव आ रहा है टेन थाउजेंड प्लेस पे, ये टी टी एच लिखा हुआ है, फाइव टेन थाउजेंड प्लेस पे आ रहा है, तो फाइव इंटू टेन थाउजेंड और टेन थाउजेंड को हम ऐसे लिखेंगे, ये टेन के बाद कॉमा लगा के ट्रिपल जीरो, फिर थ्री आ रहा है थाउजेंड प्लेस पे, सो प्लस थ्री इंटू थाउजेंड और प्लस फाइव आ रहा है हंड्रेड प्लेस पे, इसलिए फाइव इंटू हंड्रेड और बस छोड़ देंगे, जीरो का Expansion नहीं करते हैं, जीरो का Expansion नहीं करते हैं। तो चेक कर लीजिए थ्री इंटू वन लाख, उसके बाद फाइव इंटू टेन थाउजेंड, फिर थ्री इंटू थाउजेंड, थाउजेंड में कॉमा नहीं लगाते हैं कहीं पर, है ना, ओके, थाउजेंड में कॉमा नहीं लगाते हैं, ठीक, अगर लगाना हो तो लगा लो, यहाँ कॉमा लगेगा, यहाँ पर वन और तो वन थाउजेंड ही होगा, यहाँ वन थाउजेंड में कॉमा नहीं लगाते हैं, ठीक है ना, लगाना हो लगा लो। Now into five plus five into hundred, तो ये Expansion हो गया। चलिए इसको देख लीजिए, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं इसी का, ठीक।
नाउ स्टूडेंट्स देखिए अब ये नंबर आपको दिया हुआ है क्या, 457 928। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें कॉमा लगाएंगे। तो अगर आप इसमें कॉमा लगाओगे तो देखो किस तरीके से, 457 928, पीछे से 1 2 3 डिजिट छोड़ के एक कॉमा और फिर 1 2 डिजिट छोड़ के एक कॉमा। नाउ अब देखिए इसमें ये हो गया आपका वंस ग्रुप, फिर ये हो गया आपका थाउजेंड वाला ग्रुप और ये हो गया आपका लाख वाला। अब वंस ग्रुप में 3 डिजिट, वंस प्लेस की डिजिट, टेंस प्लेस की डिजिट और हंड्रेड प्लेस की डिजिट। थाउजेंड में आपका थाउजेंड प्लेस का डिजिट और टेन थाउजेंड प्लेस का digit, T T H, ten thousand पे 5 है, और लाख में लाख और 10 लाख वाला यहाँ पर कुछ है नहीं, 10 लाख वाला यहाँ पर कुछ नहीं, तो उसको मैं नहीं लिख रहा हूँ, ठीक। अब आप इसका नेमिंग करोगे, सो 4 लाख, 4 कहाँ बिलोंग कर रहा है, लाख वाले ग्रुप में, ये 4 लाख, सो 4 वहीं पे लिखते हैं ना सीधे, यहीं पे लिखते हैं ना सीधे नेम, है ना, यहीं पे लिखते हैं सीधे। तो देखिए क्या हो रहा है, 4 बिलोंग कर रहा है लाख वाले ग्रुप में, तो आएगा 4 लैक्स, लैक्स नहीं ओनली लाख। उसके बाद जो नेक्स्ट ग्रुप है आपका ये वाला थाउजेंड वाला, 57,000, सो 4,57,000, और उसके बाद अगर आप देखोगे तो ये वाला वंस वाला ग्रुप है 928, ये तो आपको पढ़ना आता है, तो हम लिखेंगे क्या, 928, 28, 28, 928। अब अगर आप Expansion करोगे तो आप देख सकते हो Expansion में 4 आ रहा है कहाँ, लाख वाले प्लेस पे, इसलिए 4 इंटू 1 लाख, और 1 लाख में कॉमा कैसे लगता है, पीछे से 3 डिजिट और फिर 2 डिजिट, और प्लस 5 आ रहा है 10,000 पे, इसलिए 5 इंटू 10,000, और 10,000 में कॉमा कैसे लगता है ऐसे, और 7 आ रहा है 1000 वाले में, सो प्लस 7 इंटू 1000, 1000 में कहीं पर कॉमा मत लगाइए। फिर 9 आ रहा है 100 प्लेस पे, सो 9 इंटू 100 और प्लस 2 इंटू टेंस प्लेस पे 2 इंटू 10 और प्लस 8 आ रहा है वंस प्लेस पे, सो 8 इंटू 1। अब यही चीज़ आप ऊपर भी कॉपी कर सकते हो, ठीक है। सो कितना हो जाएगा, 4 into 1 lakh, 1 2 3 4 5, और पीछे से 3 और यहाँ 1, 2 डिजिट छोड़ के, है ना, और प्लस 5 आ रहा है आपका 10,000 पे, सो 5 इंटू 10,000, 10 कॉमा ट्रिपल जीरो और प्लस सेवन आ रहा है आपका थाउजेंड प्लेस पे, तो सेवन इंटू थाउजेंड और प्लस नाइन आ रहा है आपका हंड्रेड प्लेस पे, सो नाइन इंटू हंड्रेड और प्लस टू आ रहा है टेंस प्लेस पे, सो टू इंटू टेन और प्लस एट आ रहा है, प्लस एट आ रहा है आपका वंस प्लेस पे, so eight into one, correct. Now ये हो गया, ठीक। तो अब मेरे ख्याल से अब आप लोग समझ सकते हो, अब आप लोग डायरेक्ट नेमिंग कर सकते हो, तो मैं डायरेक्ट नेमिंग इसकी करने जा रहा हूँ नेक्स्ट वाले की, है ना। नाउ देखिए फोर, फोर लाख प्लेस पे आ रहा है, तो फोर लाख सिक्स डिजिट का नंबर है, तो कैसे करेंगे फोर लाख, ठीक है, अब लिखना ही पड़ेगा लग रहा है <laughs> लिखना ही पड़ेगा। चलो four zero seven nine two eight था, तो सबसे पहले आप कॉमा लगाओगे, और कॉमा आप कैसे लगाओगे तो देखिए जरा, फोर जीरो सेवन, ठीक, नाइन टू एट, तो कॉमा पीछे से थ्री डिजिट और फिर टू डिजिट, ऐसे करके कॉमा आपका लगेगा, ठीक। नाउ अगर आप देखोगे सो यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास, ये हो गया आपका वंस वाला ग्रुप, ये हो गया आपका थाउजेंड वाला ग्रुप, और ये हो गया आपका लाख वाला ग्रुप, ठीक। Ones place, tens place, hundreds, ये हो गया थाउजेंड, और टेन थाउजेंड पे जीरो आ रहा है, टी टी एच पे क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, ठीक। और जीरो का Expansion नहीं करेंगे, और फोर कहाँ आ रहा है, लाख वाले प्लेस पे, ठीक। तो बताइए क्या नाम पड़ेगा यहाँ से देख के, four lakh, so four lakh तो मैंने लिख ही दिया है, फोर लाख। अब ये देखिए, ये देखिए थाउजेंड वाले ग्रुप में क्या आ रहा है, जीरो सेवन, और जीरो सेवन को सेवन ही पढ़ेंगे बस, ठीक। तो क्या आ जाएगा, जीरो सेवन का मतलब सेवन, तो सेवन कहाँ बिलोंग कर रहा है, थाउजेंड वाले में, तो सेवन थाउजेंड, सेवन थाउजेंड और लास्ट में nine hundred twenty eight, so nine hundred twenty eight, ठीक। अब आप इसका Expansion अगर करोगे तो देखिए अब मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ, फोर आ रहा है लाख वाले प्लेस पे, इसलिए four into one lakh, one two three four five, पीछे से थ्री डिजिट और टू डिजिट छोड़ के प्लस, सुनिए ध्यान से, जीरो का Expansion नहीं करेंगे, जीरो का नहीं करेंगे। अब सेवन कहाँ आ रहा है, थाउजेंड प्लेस पे, तो सेवन इंटू थाउजेंड और प्लस नाइन आ रहा है हंड्रेड प्लेस पे, तो नाइन इंटू हंड्रेड और प्लस टू आ रहा है टेंस प्लेस पे, सो टू इंटू टेन, यहीं कर देता हूँ समझ जाना, टू इंटू टेन और प्लस एट आ रहा है वंस प्लेस पे, सो एट इंटू वन, इस तरीके से इसका Expansion हम लिखेंगे।
ठीक, उसके बाद अब नेक्स्ट वाला आप, आप खुद से करके देखिएगा। फोर आ रहा है लाख प्लेस पे, इसलिए फोर लाख, फोर लाख। अब थाउजेंड वाले ग्रुप में जीरो जीरो आ रहा है, ये देखिए थाउजेंड वाले ग्रुप में क्या आ रहा है, जीरो जीरो, तो हम कुछ नहीं लिखेंगे, करके ही दिखाना पड़ेगा लग रहा है ये भी, रुक जाओ। नंबर क्या था, 400829, तो पीछे से थ्री डिजिट और टू डिजिट, तो फोर आ रहा है लाख वाले, ये देखिए ये आ रहा है कहाँ पर, वंस वाले ग्रुप में, और थाउजेंड वाले ग्रुप में क्या आ रहा है, जीरो जीरो, और ये आ रहा है आपका कहाँ पर, लाख वाले ग्रुप में, लैक्स वाले ग्रुप में, ठीक। So ones, tens, hundred, T H thousand और टी टी एच यानी कि टेन थाउजेंड, और ये लाख वाले ग्रुप, ठीक है, लाख वाले प्लेस पे। नाउ अब देखिए फोर लाख हो गया, सो फोर लाख हमने लिख लिया। अब देखो थाउजेंड वाले ग्रुप में अगर आप देखोगे तो जीरो जीरो आ रहा है, तो कुछ भी नहीं लिखोगे, फिर आप सीधे वंस वाले ग्रुप में आ जाओगे, वंस वाले ग्रुप में आप आ जाओगे एट हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, बस खत्म। सो फोर लाख eight hundred twenty nine, four lakh eight hundred twenty nine, twenty nine, correct. अब चलिए, अब अगर आप Expansion देखोगे तो फोर आ रहा है लाख वाले प्लेस पे, तो फोर इंटू वन लाख, तो फोर इंटू वन लाख यानी कि one two three four five zero, और पीछे से ये इस तरीके से कॉमा और प्लस। अब जीरो का Expansion नहीं करेंगे, आपको पता है जीरो का नहीं करेंगे, फिर एट आ रहा है हंड्रेड प्लेस पे, तो एट इंटू हंड्रेड और प्लस टू आ रहा है टेंस प्लेस पे, यानी कि टू इंटू टेन, और प्लस नाइन आ रहा है वंस प्लेस पे, यानी कि नाइन इंटू वन, ठीक है। इसके बाद नौ four zero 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 two nine, okay. अब देखिए कॉमा लगाओगे पीछे से थ्री डिजिट छोड़ के टू डिजिट छोड़ के, ठीक है। ये आ गया आपका क्या, वंस वाला ग्रुप, ये आ गया आपका थाउजेंड वाला ग्रुप, और ये आ गया आपका लैक्स वाला ग्रुप। और प्लेस वैल्यू अगर आप देखोगे सो वंस, वंस प्लेस पे नाइन आ रहा है, फिर टेंस प्लेस पे टू आ रहा है, हंड्रेड प्लेस पे जीरो आ रहा है, और टी एच थाउजेंड प्लेस पे जीरो, और टी टी एच मतलब टेन थाउजेंड पे जीरो और लाख पे फोर, तो लिखेंगे नाम four lakh सो फोर लाख, एस नहीं लगाएंगे लैक्स में, एस मत लगाना, यहाँ बताया कई बार, फोर लाख। अब देखो लाख वाले ग्रुप में बस फोर आ रहा है, जीरो जीरो थाउजेंड ग्रुप में आ रहा है तो जीरो जीरो को कुछ नहीं लिखेंगे, तो सीधे हम यहाँ आ जाएंगे, कहाँ, वंस वाले ग्रुप में। और वंस वाले ग्रुप में जीरो टू नाइन का मतलब ही ट्वेंटी नाइन होता है, जीरो टू नाइन का मतलब ही ट्वेंटी नाइन होता है, तो फोर लाख ट्वेंटी नाइन बस खत्म, ठीक। तो फोर लाख ट्वेंटी नाइन, तो फोर का एक्सपेंशन करेंगे बस, तो four lakh means four into one lakh और प्लस जीरो का नहीं करेंगे, जीरो का नहीं करेंगे, जीरो का नहीं करेंगे, टू का करेंगे। टू आ रहा है टेंस प्लेस पे, इसलिए two into ten, so two into ten और प्लस नाइन आ रहा है कहाँ, वंस प्लेस पे, इसलिए नाइन इंटू वन, बस खत्म। इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को हैंडल करेंगे, करेक्ट। तो I think आपको समझ में आया होगा, ठीक है स्टूडेंट्स।